जी स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? I hope आप सब ठीक हैं। स्टूडेंट, आज हम बात करते हैं MIXED SALTS की। मैं हूं खुर्रम शहजाद, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, MIXED SALTS क्या होते हैं? बहुत से स्टूडेंट्स को एक कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर नहीं होता, तो इसके कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा क्लियर करने की कोशिश करते हैं। डेफिनेशन के हिसाब से देखें तो <clears throat> MIXED SALTS ऐसे सॉल्ट्स हैं जिनमें एक से ज़्यादा बेसिक रेडिकल्स भी हो सकते हैं या एक से ज़्यादा एसिडिक रेडिकल्स भी हो सकते हैं। तो अभी हम कुछ एग्जाम्पल्स करेंगे जिनमें हम इस बात को प्रूव करेंगे। So let's understand with examples. जैसे कि आपको एक सॉल्ट नज़र आ रहा है सोडियम क्लोराइड। अब इसके हम फर्स्ट ऑफ ऑल एसिडिक और बेसिक रेडिकल्स की बात करते हैं। स्टूडेंट्स, अब आपको नज़र आ रहा है कि, आ, सोडियम क्लोराइड में आपको पता है सोडियम आयन होता है, इसके अलावा क्लोराइड आयन होता है, और जो सोडियम आयन होता है उसको आप कहते हो बेसिक रेडिकल, क्योंकि ये बेस बनाने के काम आता है। जैसे आपको बेसिस के नाम पता होंगे, सोडियम हाइड्रोक्साइड एक बेस है। इसी तरह से स्टूडेंट सॉल्ट के अंदर जो है वो एसिडिक रेडिकल भी होता है, जिसमें कि क्लोराइड आयन ये एक एसिडिक रेडिकल होता है क्योंकि, आ, you know acid का पार्ट होता है, जैसे H C L hydrochloric acid, और ये एक एसिडिक रेडिकल है जिस क्लोराइड आयन। अब इसको आप एनाइन भी कह सकते हो, कैटाइन भी कह सकते हो। अब हम, आ, you can say that कि हम अब एक एग्जांपल लेते हैं जिनमें हम इसको यूज़ करेंगे, uh, एक एसिडिक रेडिकल के तौर पे और एक बेसिक रेडिकल के तौर पे। स्टूडेंट, एग्जाम्पल में ना सिलेबस के, अ, तरीक़ेकार के हिसाब से चलते हैं। आपके सिलेबस में ये एग्जाम्पल है, that is calcium oxychloride, जिसको हम ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं। तो अब इसके एसिडिक रेडिकल्स और बेसिक रेडिकल्स क्या हो सकते हैं उसकी बात करते हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊं कि इस सॉल्ट्स को एक और तरीके से लिखा जा सकता है, और वो तरीका लिखने का आपके सामने है कि यानी आप इसको कंडेंस करके ऐसे भी लिख सकते हो, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। तो अब सोचते हैं कि इसमें एसिडिक रेडिकल्स कौन से हैं और बेसिक रेडिकल्स कौन से हैं। तो स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें अब इसके एसिडिक रेडिकल्स की और बेसिक रेडिकल्स की, तो you know इस स्लाइड के अंदर आपको नज़र आ रहा है एक बेसिक रेडिकल और दो एसिडिक रेडिकल्स। लिहाजा आपको आप कह सकते हो कि जो कैल्शियम आयन है ये, ये है बेसिक रेडिकल, जबकि ऑक्सीक्लोराइड आयन है, इसको हम एनायन कह सकते हैं, इसको कैटायन बोलेंगे जो कैल्शियम आयन है, और क्लोराइड आयन इसको हम कहेंगे कि इसमें दो एसिडिक रेडिकल्स हैं। सो ये भी एसिडिक रेडिकल हुआ और ये भी हुआ acidic radical. So that students, uh, idea is a very elaborated idea, जिसे हमें समझ में आई कि आप जो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड है यानी कि जो ब्लीचिंग पाउडर है वो बेसिकली आप कह लो कि एक ऐसा सॉल्ट है जिसमें हमारे पास बेसिक रेडिकल जो है वो एक है और दो एसिडिक रेडिकल्स हैं। लिहाजा एक ऐसा सॉल्ट है, मिक्स सॉल्ट एक ऐसा सॉल्ट है जिसमें एक से ज़्यादा आपको एसिडिक रेडिकल्स नज़र आ रही हैं और एक बेसिक रेडिकल नज़र आ रहा है।
अब ये सॉल्ट आपके एग्जाम सिलेबस में नहीं है, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि थोड़ा सा प्रैक्टिस करवाऊँ आपको मज़ीद। इसमें पोटाशियम कैल्शियम फॉस्फेट, और इसमें भी आपको पोटाशियम कैल्शियम जो है अब दो बेसिक रेडिकल्स नज़र आ रहे हैं और फॉस्फेट एक एसिडिक रेडिकल नज़र आ रहा है। अब इसमें एनायन और कैटायन क्या होंगे स्टूडेंट्स, वो आपने कमेंट करके मुझे बताना है। सो, अगर एक और एग्जांपल को देखें तो सोडियम पोटेशियम कार्बोनेट भी मिक्स्ड सॉल्ट की कैटेगरी में आएगा और सोडियम पोटेशियम आयंस आपको नज़र आ रही हैं, ये दोनों बेसिक हैं और कार्बोनेट आयन जो है वो एक एसिडिक रेडिकल है। स्टूडेंट्स अब मुझे आप ये बताओ कि मेरी तरफ से क्वेश्चन है आपके लिए, आप इसमें बताओ ये सॉल्ट का नाम क्या है, ये आप कमेंट करो। इसके अलावा आप कमेंट करो इसमें से जो रेडिकल्स हैं वो कौन-कौन से हैं, उनके क्या नाम हो सकते हैं, और एसिडिक रेडिकल्स कौन से हैं, बेसिक रेडिकल्स कौन से हैं, और एडिशनली मुझे बताओ एनायन कैटायंस कौन से हैं। अगर आप ये बताने में इस सॉल्ट से रिलेटेड कामयाब हो जाते हो तो ये टॉपिक टोटली क्लियर हो जाएगा। तो एग्जाम में आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी इस टॉपिक में टेंशन लेने की। सो स्टूडेंट्स ये था हमारा आज का topic mix salts. I hope आपको समझ में आ गई होगी। इससे अगला पार्ट देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उसको फॉलो कर सकते हो। Thank you so much.